हेलो एवरीवन, मैं अभिषेक शुक्ला स्वागत करता हूं आप सभी का एक नए वीडियो में। प्यारे बच्चों, हमने टॉपिक स्टार्ट किया इडियम्स एंड फ्रेजेस और इसका पार्ट वन हम लास्ट वीडियो में देख चुके थे। अब स्टार्ट करते हैं इसका पार्ट सेकंड। और बच्चों, इडियम्स ऐसा टॉपिक है, अगर आपने इसे ध्यान से सुन लिया तो आपको ये उसी टाइम सभी याद हो जाते हैं। चलिए, तो टॉपिक है इडियम्स एंड फ्रेजेस। क्या कर रहे हैं, क्वेश्चन सॉल्व कौन से पार्ट पे है, सेकंड, और ये किया question start. Question number 21, rule of thumb. अगर किसी चीज को रूल ऑफ थंब बोला गया तो इसका मतलब इसकी बहुत प्रैक्टिस की गई है और इतनी प्रैक्टिस की कि अब प्रैक्टिस करने के बाद फिर ये एक डॉक्यूमेंट और गाइडेंस या गाइड तैयार की गई है। चलो देखो क्या होगा। A rough unit, rough unit है क्या? नहीं, इसमें तो बहुत प्रैक्टिस लगी है। अ ब्रॉडली एक्यूरेट गाइड, बिल्कुल ठीक है, ब्रॉडली एक्यूरेट गाइड है, इसमें कोई भी गलती नहीं है। और किस पर बेस्ड है ये? इंसान की प्रैक्टिस पर। तो अपने पूरे अनुभव से बनाई गई जो गाइड है, broadly accurate guide, that is a rule of thumb. Rome was not built in a day, सही बात है। रोम जो बनाया गया है वो एक ही दिन में बन गया था क्या? एक दिन में तो नहीं बना होगा। अगर रोम बनाना है, अगर कोई बड़ी चीज बनानी है, अचीव करनी है, तो इसके लिए टाइम तो लगेगा ही, एफर्ट्स तो देने ही होंगे। हिंदी में कहते हैं ना ऐसे, क्या सरसों नहीं उगती हाथ पर, ऐसा कुछ कहते हैं, कोई है मुहावरा? So Rome was not built in a day. देखो, it takes time to create great things, yes और नो? अगर कोई महान अचीवमेंट चाहिए, कोई बड़ा अचीवमेंट चाहिए तो एक या दो दिन में नहीं मिलता। अगर आपको ये जॉब भी चाहिए तो एक या दो दिन की पढ़ाई में कुछ नहीं मिलेगा। कंटिन्यूसली प्रैक्टिस करनी होगी, रोज पढ़ना होगा तभी बनेगा। खूब टाइम लगेगा, खूब प्रैक्टिस लगेगी, because Rome was not built in a day. 23, chink in one's armour. Arm देखो, मतलब किसी वेपन की बात कर रहे हैं। आर्मर वर्ड का मतलब होता है जैसे बॉडी के ऊपर पहनते हैं, कवच कहते हैं जिससे, जिससे बचा जा सके, कोई आ, अगर कुछ मारे भी आपके तो डायरेक्ट ना लगे, कवच है ये, सुरक्षा कवच। और इसमें क्या हो गया है अब, चिंक। चिंक वर्ड का मतलब क्या होता है, दरार आ गई है इसमें अब। तो ये जो कवच बनाया गया है, इस कवच में अब एक दरार आ गई है। इसका मतलब अब अगर आपको हिट किया जाएगा, अब अगर मारा जाएगा तो फिर इंसान ढेर हो जाएगा, उसके मरने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं। आ जाओ, ईडियम है, इसका मीनिंग बताना है। A spotless shield tells that, spotless तो नहीं है ये। अ स्मॉल क्रैक, बिल्कुल, if not repaired will break the shield, ये इसका लिटरल मीनिंग थोड़ी है, ये तो इसको पैराफ्रेज कर दिया। ईडियम बताना है हमें तो एन एरिया ऑफ वल्नरेबल का मतलब बताओ क्या होता है बच्चों? वल्नरेबल का मतलब होता है नॉट स्ट्रॉन्ग, वीक। वल्नरेबिलिटी का मतलब क्या है? वीकनेस। तो ये कैसा एरिया बन चुका है? एरिया ऑफ वीकनेस, कमजोरी। Chink in one's armour, an area of vulnerability.
24, to have a dig at. अगर आप किसी व्यक्ति के लिए, सामने वाले के लिए क्या कर रहे हैं, बार बार उसके लिए खड्डा खोदने का काम कर रहे हैं, तो आप उसे क्या कर रहे हैं, अप्रिशिएट कर रहे हैं क्या आप उसे? नहीं, आप उसे क्रिटिसाइज कर रहे हैं। ऐसा कुछ मिलना चाहिए। प्रेस कर रहे हैं क्या? नहीं। सौ सीड्स इन अ पॉट, ये तो क्या किया, पॉट में बीज बो दिया, नहीं। To criticise someone, to weed out the grass, grass भी नहीं। क्या होगा? To criticise someone. 25, by fits and starts. बच्चों अगर कहा जाए it is raining by fits and starts, तो बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स का मतलब है रुक रुक कर। 2 मिनट बारिश होती है, 5 मिनट के लिए क्लियर स्काई, फिर 10 मिनट बारिश होती है, फिर क्लियर स्काई। तो it is raining by fits and starts, तो छिटपुट, रुक रुक कर, ऐसा। देखो अनोइंगली, अनॉय तो नहीं है, एंग्रीली, एंग्री भी नहीं है, फीवरिशली वो भी नहीं है, क्या है ये? Irregularly, not regularly. 26, to come to light. पहले वो चीज कहां थी? छुपाकर अंधेरे में रखी गई होगी, और अब वो कहां आ गई है? लाइट में, रोशनी में, सबके सामने है। टू कम टू लाइट क्या होगा? देखो, टू लाइटन नहीं, to show hidden anger, anger नहीं, टू रिवील, पहले छुपाकर रखा गया था, अब सबके सामने आ गया ये, तो it is C. 27, brush up, you need to brush up your skills. तो स्किल को ब्रश अप करना मतलब क्या करना है? इंप्रूव करना, कुछ अच्छा वर्ड चाहिए। रिमूव डस्ट नहीं, फ्रेजर, फ्रेज है ये, फ्रेज का मीनिंग कुछ और ही है जो वर्ड गिवन है। वॉश विथ सोप, इसे सोप से वॉश करने की बात कर रहे हैं क्या? नहीं। हाइड करना ब्रश अप का मतलब हाइड क्यों करना है? नहीं, इसका मतलब है टू इंप्रूव, टू इनरिच और टू रिन्यू, अच्छा करना। 28, it's a story of two men and a batch of space armoured cars. जिस कार्स की बात कर रहे हैं यहां, वो कार्स कैसी है आपको यह बताना है। कार कैसी है? डिसीज्ड है, मृत्यु हो गई है, ये तो पर्सन के लिए यूज करते हैं, डेड बॉडी। डिफीटेड कार्स है? नहीं। डिक्रेपिट कार्स है, क्या मतलब होता है डिक्रेपिट का? डिक्रेपिट का मतलब जब कोई चीज बहुत यूज हो गई है, ओवर यूज्ड, और अब उसमें कुछ नहीं बचा, वॉर्न आउट, तो हिंदी में इसे कहते हैं जर्जर। तो कार के लिए यूज करते हैं डिक्रेपिट कार, डिक्रेपिट बस, तो डिक्रेपिट है जर्जर, जोर से ब्रेक लगाएंगे तो सब कुछ खुल के आगे गिर जाएगा कार के। 29, to make a long story, जो लॉन्ग स्टोरी है इसे कैसा कर दिया गया है? शॉर्ट। तो क्या की गई है आपको पूरी बात बताई गई है क्या जो हुआ है? नहीं, उसका क्रक्स क्या है, मेन पॉइंट क्या है, सीधे पॉइंट पर और वो बात करो। Try to make a long story short. तो क्या करना है? हैव नरेटिव एक्सेलेंस, नरेटिव नहीं, डिस्प्ले कंपोजिशन स्किल्स नहीं, come to the point, yes, जो मेन पॉइंट है, जो क्रक्स है वो बताया जाए। That is to make a long story short.
30, when someone says, अगर कोई व्यक्ति कहता है I am out of the woods now, कि मैं अब जंगल से बाहर आ चुका हूं, ही मींस that. अब देखो बच्चों, ईडियम है ये, और अगर ईडियम होगा तो जैसा लिखा गया एक्सप्रेशन उसके ऑपोजिट डिफरेंट कुछ और ही मीनिंग आएगा उसका। तो इसका सीधा सीधा ये तो मीनिंग नहीं आएगा कि अभी जंगल से बाहर आ चुका है। तो अगर कहा गया I am out of the woods now, तो जंगल में क्या है, जंगली जानवर है, डर है, भय है वहां, तो अब मैं उससे बाहर आ चुका हूं। तो क्या किसी परेशानी में फंस गया हूं? नहीं, परेशानी से बाहर आ गया हूं। देखो जरा कहां है, he has come out of the forest, ये तो इसका लिटरल नहीं, फिर पैराफ्रेज हो गया। He has destroyed all the woods, नहीं। He is no longer in danger और डिफिकल्टी, यस। तो अगर कहा I am out of the woods now, इसका मतलब अब मैं किसी डिफिकल्टी में नहीं हूं, किसी प्रॉब्लम में नहीं हूं। और ट्रस्ट मी, अगर आपने कभी ऐसा बोला तो डिफिकल्टी सुन लेती है ये बात और फिर आना स्टार्ट कर देती है। 31, she had given up all hope. Given up का मतलब क्या होता है बच्चों? छोड़ देना। उसने सारी आशाएं छोड़ दी हैं। When out of the blue she got a call from one of the most sought after universities. जब उसे लगा अब कुछ नहीं होना, सारी उसने होप छोड़ दी, फिर अचानक ही क्या हुआ? अचानक ही कॉल आया यहां से, यूनिवर्सिटी से, और अचानक आया। अचानक आने को क्या कहा जाता है बताओ जरा? With God's grace, helped by her peers, from a distant connect, unexpectedly. अगर लिखा गया आउट ऑफ द ब्लू तो इसका मतलब है अनएक्सपेक्टेडली। और बच्चों अगर आप इस कॉन्टेक्स्ट को समझ भी पाते हो तो भी अगर आउट ऑफ द ब्लू का मीनिंग नहीं पता तो कॉन्टेक्स्ट के अकॉर्डिंग आप जरूर आंसर तक पहुंच सकते हो। 32, that young fellow was born with a silver spoon in his mouth. होते हैं कई लोग, कई बहुत गरीब होते हैं, स्लम्स में जन्म हुआ, कई मिडिल क्लास में जन्म हुआ, और कई तो सोने की चम्मच मुंह में रखकर जन्म लेते हैं। तो कैसे होते हैं? बहुत गरीब लोग होते हैं? नहीं, सोने की चम्मच कहां से चुरा के थोड़ी लाए, खुद की है। तो अगर कहा गया born with a silver spoon, मतलब अमीरों के यहां पैदा हुए, अमीरों के यहां जन्म हुआ है। Have a spoon in mouth when born, <laughs> हम्म, नहीं। रिफ्यूज्ड टू यील्ड, सरेंडर करने से मना करना नहीं। टू बी वेरी एक्टिव, पता नहीं, नहीं होगा। A born in wealth and luxury, खूब पैसा है। 33, they are at daggers drawn. अगर दे ने, उन लोगों ने एक दूसरे के खिलाफ डैगर्स, खंजर निकाल लिया है, तो क्या है, वो बहुत घनिष्ठ मित्र बन चुके हैं अब तो? नहीं, कैसे हैं, दुश्मनी हो गई है। हेल्पफुल टू ईच अदर है, तू मुझे काट मैं तुझे, नहीं। फ्रेंडली विद ईच अदर है, नहीं। फ्रेंडशिप है ये, नहीं। क्या है, कैसे रिलेशन हो गए अब, स्ट्रेन्ड, तनाव वाली सिचुएशन हो गई है।
34, नो पेन नो गेन। अगर पेन नहीं लोगे, जो अभी आप ले रहे हो, अगर पेन नहीं लोगे तो ट्रस्ट मी कोई गेन भी नहीं होगा लाइफ में। हम्म, तो अगर नो पेन कहा तो नो गेन भी तो है। क्या कहोगा? You have to work for what you want. बहुत अच्छे। अगर जॉब चाहिए तो जॉब के लिए आप डायरेक्टर साहब आपके पास नहीं आएंगे, बोले साहब आ जाओ हमारी कंपनी में जॉब कर लो। आप ही को एफर्ट्स करने होंगे, आप ही को प्रैक्टिस करनी होगी, आप ही को मेहनत करनी होगी जो चाहते हो उसके लिए। और अगर नहीं किया, नो पेन, तो आंसर क्या होगा? No gain. Wait for the right time नहीं, wait for the right time, और राइट टाइम का वेट ही करते रहेंगे। राइट टाइम आपका वेट कर रहा था, भाई ये उठेगा तो मैं आऊंगा फिर। Take care of your pains नहीं, डोंट हार्म अदर्स नहीं, सही है, फर्स्ट ऑप्शन होगा। You have to work for what you want. 35, to avoid talking about what is important. जो इंपॉर्टेंट बात है वो तो बता नहीं रहे और क्या कर रहे हैं, इधर उधर इधर उधर इधर उधर इधर उधर की बातें चल रही है केवल। तो to talk, to avoid talking about what is important, तो इधर उधर की बातें करना। हिट द सैक, अच्छा ईडियम बताना है आपको क्या होगा इसके लिए, ईडियम क्या होगा? Hit the sack, hit the sack का मतलब क्या होता है? गो टू बेड, स्लीप, सो जाना। He is hitting the sack, तो सो जाना तो नहीं होगा इसका मीनिंग, तो टू अवॉइड टॉकिंग अबाउट है ये तो, ये तो नहीं होगा। Up in arms, up in arms है ऐसा, up in arms, so up in arms का मतलब है प्रोटेस्ट करना, एंग्रीली प्रोटेस्ट करना। जब पता लगा वर्कर्स को कि कंपनी बंद होने वाली है, so they were up in arms, protest कर रहे थे। Beat around the bush, beat about the bush, दोनों का सेम ही मीनिंग होता है। बीट अराउंड द बुश, हम्म, हो सकता है। सेल लाइक हॉट केक्स, तो ये बिक रहे हैं और कैसे बिक रहे हैं? हॉट केक्स जैसे बिकता है। तो अगर कहा गया his book is selling like hot cakes, तो इसका मतलब उसकी बुक धड़ाधड़ फटाफट बिक रही है, ऐसा तो ये कुछ नहीं है। तो अगर ये तीन ऑप्शन इनकरेक्ट हो गए तो ऑब्वियस है बच्चों ऑप्शन कौन सा करेक्ट होगा? Option number C. और मैं आपसे बार बार कहता हूं, हर वीडियो में कहता हूं कि अगर आपको करेक्ट ऑप्शन तक पहुंचना है तो इनकरेक्ट को पहले एलिमिनेट करो, तो आराम से और सही से आपको करेक्ट दिखता है। To beat around the bush, to beat about the bush का मतलब क्या है? इधर उधर की बातें किए जा रहे हैं, इधर उधर की बातें किए जा रहे हैं, मेन पॉइंट पे आओ ना। चलो 36, prohibition is gall and wormwood to distiller. Here gall and wormwood का क्या मतलब होता है? गॉल वर्ड का मतलब क्या होता है बच्चों, उसी से इसका मीनिंग आ जाएगा। गॉल वर्ड के बहुत सारे मीनिंग है और उसमें से एक मीनिंग होता है हेट्रेड, घृणा, नफरत। देखो जरा कौन से ऑप्शन में, वंडरफुल, होपफुल, हेल्पफुल, हेटफुल। बताओ कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? Option number B. Wormwood, ये भी कैसा वुड है? वर्मवुड है ये तो कोई कड़वा सा पौधे की बात कर रहे हैं ये भी।
तो कड़वी बात होगी, hateful. 37, he stood his ground, he stood his ground against adversary. Situation बिल्कुल विपरीत थी, प्रतिकूल थी, लेकिन ही स्टूड his ground, फिर भी वो अपने ग्राउंड पर रहा। मतलब स्टैंड स्टिल, वहीं चुपचाप खड़ा हो गया नहीं, मेंटेन क्या की उसने, क्या मेंटेन की उसने, अपनी पोजीशन मेंटेन की। He stood his ground against adversary. 38, at irregular intervals और ओकेशनली। बच्चों अभी एक इडियम आया था बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स, आया था बाय फिट्स एंड स्टार्ट्स का मतलब था इररेगुलरली, छिटपुट, नॉट लगातार, हम्म, नहीं है कंटिन्यूअस, ऐसा कुछ आया था। तो अगर कहा गया है एट इररेगुलर इंटरवल्स है, ओकेशनली ही होता है ऐसा, तो क्या होगा देखो, टेम्पररी नहीं, टाइमली नहीं, एक्सीडेंटल नहीं, क्या होगा ये स्पोरेडिक। और अगर किसी को कहा गया है स्पोरेडिक है तो ये रेगुलर नहीं है, यदा कदा है, छिटपुट है, ठीक है, ऐसा मीनिंग होता है इसका। 39, your knowledge of science is only a drop in the ocean. आपको क्या लगता है अगर आपने एक साइंस के क्वेश्चन का आंसर दे दिया तो आप न्यूटन आइंस्टाइन बन गए आप? आपकी जो नॉलेज है ये तो अब इस पूरे ब्रह्मांड के एक ड्रॉप के बराबर है ये तो। तो अगर कहा गया a drop in the ocean, क्या फर्क पड़ेगा ओशन के? हम्म, हिंदी में इसे कहा जाता है ऊँट के मुँह में जीरा। तो जीरा खाते क्या होता है, ऊँट का पेट भर जाता है पूरा। A drop in the ocean है ये तो। तो अगर किसी चीज को कहा गया ड्रॉप इन द ओशन है, मतलब क्या है, बिग अमाउंट है क्या उस ओशन में, एक बिग अमाउंट है ये, ये नेग्लिजिबल अमाउंट है। तो अब बिग मास है, अ स्मॉल अमाउंट है, ये हो सकता है। इमेजरेबल है नहीं, कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा, ऑप्शन नंबर सी। चलिए last question for the day, don't put all your eggs in one basket. जितने भी एग्स आपके पास हैं उन सभी को एक बास्केट में मत रखो, अलग-अलग रखो। अगर एक बास्केट गिरती है जिसमें सारे एग्स थे तो सबके सब फूट जाने, अलग-अलग में रखो, एक दो गिर भी जाए तो क्या फर्क पड़ रहा है, सात आठ तो सही है अपने। ऐसा ही है जब इन्वेस्टमेंट की बातें करते हैं बच्चों, आपके पास है, किसी और के पास है वन सी आर, आप तो कमाओगे अभी, किसी के पास है वन सी आर, एक करोड़ रुपए, और वो चाहता है ये पूरा एक करोड़ रुपए मैं एक ही प्रोजेक्ट में इन्वेस्ट कर दूँ, तो इन्वेस्टर्स उसे क्या समझाते हैं, don't put all your eggs in one basket. एक ही बास्केट में अपने सारे एग्स नहीं रखने हैं, एक अगर नहीं चला तो सब खत्म हो गया। तो इसका मतलब, चलो देखो क्या होगा इसका मतलब, those who are blessed with more children are happier. जिनके ज्यादा बच्चे हैं वो ज्यादा खुश हैं, ये मीनिंग होगा क्या इसका? नहीं, गलत है। One should try multiple things, at least one will succeed. तो क्या मारे? B, don't risk everything on the success of one venture.
Don't risk everything on the success of one venture, इसको रखो। ए क्या है? Avoid risky ventures if you want to be successful in life. Venture ही नाम ही इसका रिस्क से बना हुआ है, अवॉइड रिस्की वेंचर्स नहीं, don't risk everything on the success of one venture. एक ही वेंचर में पूरा रिस्क मत लो, अगर लग रहा है रिस्की है तो इसे डिवाइड करो, डिस्ट्रीब्यूट करो। कौन सा ऑप्शन करेक्ट होगा? Option number B. चलिए बच्चों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.